हेलो, इस वीडियो में आज हम सीखेंगे कि टेक्स्ट स्टाइल को कैसे चेंज किया जाता है, जैसे कि bold, italic, underline, इसमें कैसे चेंज करना है इसके बारे में इस वीडियो में सीखेंगे। तो यहाँ पे लिए गए changing text style bold, italic, underline in HTML। तो पहले bold की डेफिनेशन क्या होती है इसको जानते हैं। तो bold की डेफिनेशन है HTML में bold टेक्स्ट डिफाइन करने के लिए bold एलिमेंट का इस्तेमाल किया जाता है। इससे टेक्स्ट अपने पास वाले टेक्स्ट की तुलना में गहरा और मोटा हो जाता है। इसके बाद यहाँ पे अगर हम टेक्स्ट को गहरा और मोटा करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, बी टैग का इस्तेमाल करेंगे। बी जो है एक कंटेनर टैग है, ये देखो इसका स्टार्ट भी होगा और बी का एंड भी होगा। तो इसके बीच में जो भी हम टेक्स्ट लिखेंगे वो bold में हो जाएगा। इसके बाद अगला है italic. HTML डॉक्यूमेंट में शब्दों को तिरछा लिखने के लिए italic एलिमेंट का इस्तेमाल किया जाता है। Italic एलिमेंट शब्दों को अन्य शब्दों की तुलना में थोड़ा तिरछा कर देता है, जैसे यहाँ पे ये तिरछा लिखा हुआ है, ऐसे ये टेक्स्ट को कर देगा। तो इसको लिखने के लिए हम यहाँ पे italic tag यूज़ करेंगे। ये देखो italic जो है कंटेनर टैग है, यहाँ पे इसका स्टार्ट भी होगा और ये italic का यहाँ पे एंड भी होगा। तो इसके बीच में जो भी हम टेक्स्ट लिखेंगे वो italic में आएंगे। इसके बाद अगला है underline. आप स्कूल या कॉलेज में नोट्स लिखते हैं तो महत्वपूर्ण शब्दों या पंक्ति के नीचे एक लाइन खींच देते हैं जिससे वह शब्द अलग दिखाई देता है। यही कार्य HTML डॉक्यूमेंट में underline एलिमेंट से किया जाता है। अगर हम किसी टेक्स्ट को underline करना चाहते हैं तो यहाँ पे ये देखो, अगर हमने टेक्स्ट को underline करना है तो हम you tag इस्तेमाल करेंगे। ये देखो you tag भी एक कंटेनर टैग है, इसका स्टार्ट भी होगा, यहाँ से स्टार्ट किया हुआ है और यहाँ पे इसको बंद किया हुआ है। इसके बीच में जो टेक्स्ट हम लिखेंगे वो जो टेक्स्ट होगा उसके नीचे underline आ जाएगी। तो इस तरह से हम टेक्स्ट स्टाइल चेंज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है create a web page to display text in bold, italic and underline style. तो हम नोटपैड में जाके ये प्रोग्राम करेंगे जिसमें टेक्स्ट को bold करेंगे, italic करेंगे और underline करेंगे। तो यहाँ पे नोटपैड पे हमने एक प्रोग्राम लिखा हुआ है जिसमें टेक्स्ट को bold किया हुआ है, italic किया हुआ है और underline किया हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने लिखा हुआ है HTML, उसके बाद हेड, उसके बाद टाइटल। टाइटल में हमने लिखा हुआ है bold, italic, underline. टाइटल को बंद किया हुआ है, इसके बाद हेड को बंद किया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे बॉडी टैग यूज़ किया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे एच वन टैग यूज़ किया हुआ है और यहाँ पे हमने bold करने के लिए यहाँ पे बी टैग यूज़ किया हुआ है। और यहाँ पे हमने, जैसे यहाँ पे मैंने अपने चैनल का नाम लिखा हुआ है yashpal tech, इसके बाद यहाँ पे bold को बंद किया हुआ है। इसके बाद लाइन ब्रेक करने के लिए यहाँ पे हमने बी आर टैग यूज़ किया हुआ है। यहाँ पे बी आर टैग को दो बार लिखा हुआ है। क्यों दो बार लिखा हुआ है? क्योंकि इससे जो है डबल लाइन ब्रेक हो जाएगी। इसके बाद हमने लिखा हुआ है आई, तो आई टैग क्या करेगा, ये तिरछा हो जाएगा। इसके बाद आई को यहाँ पे बंद किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे दो बार बी आर टैग यूज़ किया हुआ है। इसके बाद अगर हम टेक्स्ट को Underline करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे यू टैग इस्तेमाल करेंगे। तो ये देखो यू टैग यहाँ पे स्टार्ट किया हुआ है, यहाँ पे टेक्स्ट लिखा हुआ है और इसके बाद यू टैग को यहाँ पे बंद किया हुआ है और यहाँ पे हमने ब्रेक टैग यूज़ किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे एच वन इसको बंद किया, ये देखो ऊपर ओपन था, यहाँ पे इसको बंद किया, इसके बाद बॉडी को बंद किया, इसके बाद एच टी एम एल को बंद किया। तो इसकी आउटपुट देखते हैं। यहाँ पे फाइल टैब पे जाते हैं, इसके बाद सेव एज पे जाते हैं। इसके बाद कहाँ पे इसको सेव करना है, डेस्कटॉप पे सेव करना है। इसके बाद यहाँ पे फाइल नेम यहाँ पे हम देंगे जी एच, ये फाइल नेम दिया। इसके बाद डॉट एच टी एम एल ये एक्सटेंशन लगाए। इसके बाद यहाँ पे सेव पे क्लिक करेंगे। सेव पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र में जी एच नाम की फाइल आ गई है, इसको यहाँ पे ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद ये यहाँ पे तीन टेक्स्ट स्टाइल आ जाएंगे। ये देखो पहला जो टेक्स्ट स्टाइल है ये Bold है, ये देखो यहाँ पे पहला जो है ये हमने यहाँ पे Bold किया हुआ है, तो ये यहाँ पे Bold हो गया है। इसका मतलब ये है कि ये गहरा और मोटा हो गया है ये टेक्स्ट पहले वाला। इसके बाद ये सेकंड जो टेक्स्ट हमने लिखा हुआ है ये है Italic. Italic का मतलब ये है, ये देखो यहाँ पे सेकंड के लिए हमने Italic यहाँ पे टैग यूज़ किया है, तो ये यहाँ पे तिरछा हो गया सेकंड। इसके बाद थर्ड के लिए हमने यूज़ किया हुआ है Underline. ये देखो यहाँ पे इसके लिए हमने Underline यूज़ किया हुआ है, तो ये जो थर्ड टेक्स्ट है यहाँ पे Underline हो गया है। तो इस तरह से यहाँ पे हम टेक्स्ट को Bold कर सकते हैं, Italic कर सकते हैं और Underline कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने ये जाना कि टेक्स्ट स्टाइल को चेंज कैसे किया जाता है, इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।